नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सरना धर्म कोड को लेकर Cm Hemant ने पीएम को लिखा पत्र। सरना धर्म कोड की मांग एक बार फिर तेज हो गई है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने प्रधानमंत्री को पत्र लिखकर सरना धर्म कोड को लागू करने का आग्रह किया है। पत्र में मुख्यमंत्री ने राज्य में आदिवासियों की जनसंख्या में हो रही कमी पर चिंता जताई है। उन्होंने कहा है कि आदिवासियों का प्रतिशत अड़तीस से घटकर अब छब्बीस रह गया है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि आदिवासियों की संख्या में कमी होने से संविधान की पांचवी एवं छठी अनुसूची के अंतर्गत आदिवासी विकास की नीतियों में प्रतिकूल प्रभाव पड़ना स्वाभाविक है। ऐसे में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन धर्मावलंबियों से अलग सरना अथवा प्रकृति पूजक आदिवासियों की पहचान के लिए तथा उनके संवैधानिक अधिकारों के संरक्षण के लिए अलग आदिवासी सरना कोड अति आवश्यक है। जेपीएससी छात्रों ने चलाया ट्विटर पर कैंपेन। बुधवार को ग्यारहवीं जेपीएससी सिविल सेवा परीक्षा के लिए विज्ञापन निकालने की मांग को लेकर ट्विटर पर कैंपेन चलाया गया, जिसमें बड़ी संख्या में छात्रों ने अपनी भागीदारी दर्ज कराई। बता दें, झारखंड ही एक ऐसा राज्य है जहां के छात्र न केवल प्रतियोगिता परीक्षा के परिणाम के लिए सालों इंतजार करते हैं, बल्कि राज्य सिविल सेवा परीक्षा जैसे प्रतियोगी परीक्षा के लिए आंदोलन करते हैं। उसके बाद सरकार जगती है। कुछ ऐसा ही बुधवार को देखने को मिला, जब राज्य के बड़ी संख्या में छात्रों ने ग्यारहवीं जेपीएससी सिविल सेवा परीक्षा का विज्ञापन निकालने की मांग को लेकर ट्विटर पर कैंपेन चलाया। बता दें, सुबह दस बजे से जारी इस ट्विटर कैंपेन के जरिए छात्र सरकार पर निशाना साधते नजर आए। ग्रीन कार्डधारी गरीबों का मारा जा रहा हक। झारखंड सरकार की महत्वाकांक्षी ग्रीन कार्ड राशन योजना पूरी तरह से बेकार हो चुकी है। आठ माह से गरीब चावल के इंतजार में हैं। वर्तमान में राज्य में गरीबों को फरवरी माह का राशन मिल रहा है। राज्य के चार लाख पचासी हजार आठ सौ छः ग्रीन कार्डधारी गरीब परिवार के लोग सरकारी अनाज नहीं मिल पाने से परेशान हैं। आठ महीने से उन्हें सरकारी अनाज नहीं मिल रहा। जन वितरण प्रणाली के दुकानों का चक्कर लगा कर परेशान है, लेकिन हर बार दुकानों से एक ही जवाब मिल रहा। बता दें, एफसीआई गोदाम से ग्रीन राशन कार्ड धारकों के लिए अनाज ही नहीं मिल रहा। राज्य सरकार आवंटन नहीं दे रही है। इसके बाद वह हार कर घर लौट जा रहे हैं। चार सौ चौवालीस महिला सुपरवाइजर पदों के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने वर्ष 2023 के लिए महिला पर्यवेक्षकों के लिए नौकरी के अवसर की घोषणा की है। यह भर्ती सरकार के निर्देशों के बाद Ranchi में महिला बाल विकास और सामाजिक सुरक्षा विभाग के सहयोग से की जा रही है। इस पद के लिए आवेदन करने के इच्छुक उम्मीदवार आयोग की आधिकारिक website J S S C dot N I C dot in के माध्यम से अपना आवेदन ऑनलाइन जमा कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि 25 अक्टूबर है, जबकि शुल्क भुगतान करने की अंतिम तिथि 27 अक्टूबर है।
आधिकारिक नोटिस में कहा गया है कि आवेदन सुधार विंडो 31 अक्टूबर से 2 नवंबर तक खुलेगी। झारखंड महिला पर्यवेक्षक प्रतियोगिता परीक्षा 2023 के लिए आवेदन करने के लिए उम्मीदवारों को प्रोस्पेक्टस में उल्लेखित शैक्षणिक योग्यता और आयु आवश्यकताओं को पूरा करना होगा। डूब रही लड़कियों को बचाने नदी में कूद गया दिव्यांग बच्चा। नदी में नहा रही कुछ लड़कियां अचानक गहरे पानी में जाने की वजह से डूबने लगी। वो चिल्ला चिल्ला कर मदद की गुहार लगाने लगी। नदी किनारे एक पंद्रह साल का लड़का मछली पकड़ रहा था। लड़कियों को डूबता देख वो नदी में कूद गया। उसने तीन लड़कियों की जान बचा ली है, लेकिन उसकी बहादुरी के किस्से सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे। बता दें, तीनों बच्चियों को जीवन दान देने वाला लड़का शारीरिक रूप से विकलांग है। यह झारखंड की घटना है। झारखंड की राजधानी रांची से करीब 150 किलोमीटर दूर हजारीबाग जिले के ओबरा गांव में उमदा नुलाह नाम का एक लड़का रहता है। गांव के लोग उसे साहिल बुलाते हैं। गांव के एक शख्स ने बताया है कि साहिल ने मंगलवार की सुबह बड़कर नदी के किनारे एक लड़की को शोर मचाते हुए सुना। उसने देखा कि लड़कियों का एक ग्रुप नदी में डूब रहा है। साहिल का बायां हाथ और पैर ठीक नहीं है। जिस भी क्षेत्र में जाना चाहते हैं युवा आगे बढ़े, Cm Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि युवा जिस भी क्षेत्र में आगे बढ़ना चाहते हैं वे बढ़े, सरकार उनकी पूरी मदद करेगी। कृषि, पशुपालन, खेल या श्रम के क्षेत्र में रोजगार और स्वरोजगार के इच्छुक युवाओं को सरकार हर तरीके से मदद करेगी। राज्य में पहले से जो व्यवस्थाएं चली आ रही है वह चलती रहेगी, लेकिन उसके समानांतर एक और मजबूत व्यवस्था तैयार की जा रही है। यह नई व्यवस्था राज्य को मजबूती देगी। उन्होंने एक बार फिर ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूती देने की बात दोहराई है। कहा है कि कृषि और पशुपालन पहले हमारी अर्थव्यवस्था की रीढ़ होती थी, लेकिन आज खेतों की जगह खदान और फैक्ट्रियां नजर आ रही है। ऐसे में विकास की आंधी दौड़ में परंपरागत व्यवस्था को पूरी तरह नजरअंदाज करना झारखंड जैसे राज्य के लिए अच्छा संकेत नहीं है। गांवों को नहीं मिल रहा अनाज, बाबूलाल मरांडी। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने संकल्प यात्रा के छठे चरण के झरिया विधानसभा क्षेत्र के आरएसपी कॉलेज ग्राउंड में बुधवार 27 सितंबर को विशाल जनसभा को संबोधित किया। उन्होंने कहा है कि मोदी सरकार ने गांव और गरीबों के लिए काम किया, वह हर जगह दिखता है। इन चार सालों में झारखंड बहुत पीछे हो गया। झारखंड सरकार गरीबों को अनाज पहुंचाने की बजाय बाजारों में बेचकर अपनी तिजोरी भरने का काम कर रही है। केंद्र सरकार की योजनाओं को झारखंड में पूरा नहीं होने दिया। मोदी सरकार ने किसानों के खाते में पैसा भेजा, उज्ज्वला योजना के तहत गरीब महिलाओं को सब्सिडी दी, विश्वकर्मा योजना के तहत कारीगरों को जोड़ा, सस्ती ब्याज दर पर रोजगार के लिए लोन देने की भी व्यवस्था की है।
एचईसी को बचाने के लिए राष्ट्रपति के पास जाएंगे सुबोध कांत। एचईसी को बचाने के लिए इंडिया गठबंधन का प्रतिनिधिमंडल बुधवार को राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन से मिला और उन्हें ज्ञापन सौंपा। मुलाकात के बाद पूर्व केंद्रीय मंत्री सुबोध कांत सहाय ने कहा है कि राज्यपाल ने आश्वस्त किया है कि जल्द ही एचईसी का दौरा करेंगे। उन्होंने कहा है कि भारत सरकार के उपक्रम एचईसी की बदहाली पर संज्ञान नहीं लिया गया तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से मिलकर इसे बचाने की गुहार लगाएंगे। उन्होंने कहा है कि त्यौहार का मौसम आने वाला है, एचईसी के कर्मचारियों को 18 माह से वेतन नहीं मिल रहा। केंद्र सरकार के लिए एचईसी एक बड़ी धरोहर है, इसको बचाना जरूरी है। यह कलाम साहब और डॉक्टर मनमोहन सिंह की धरोहर है, लेकिन नरेंद्र मोदी के शासनकाल में एक घाटे में है। एचईसी के पास वर्किंग कैपिटल नहीं है, न ही रॉ मटेरियल है। झारखंड में मिले डेंगू के 23 मरीज। झारखंड में डेंगू के मामले में एक बार फिर इजाफा हुआ है। राज्य भर में डेंगू के दो सौ इक्यासी संदिग्ध मरीज मिले हैं। सभी मरीजों ने अपनी जांच कराई, इनमें 23 में डेंगू की पुष्टि हुई है। वहीं पूर्वी सिंहभूम जिले में डेंगू का डंक थमने का नाम नहीं ले रहा। यहाँ एक सौ बानवे संदिग्ध मरीज मिले हैं। सभी मरीजों ने अपनी जांच कराई, इनमें से 14 में डेंगू की पुष्टि हुई है। वहीं धनबाद में 3, dumka में 5 और पाकुड़ में डेंगू के 1 मरीज मिले हैं। जन समस्याओं पर प्रशासन को अधिक गंभीर होने की जरूरत। सूबे के ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि जन समस्याओं के प्रति प्रशासन को और अधिक गंभीर होने की आवश्यकता है। सरकार बहुत सारी कल्याणकारी योजना चला रही है, लेकिन क्षेत्र की जनता तक उन्हें पहुंचाने में अभी भी कुछ शिकायतें मिल रही है। इसे दूर करना जिला प्रशासन की जिम्मेदारी है। मंत्री 27 सितंबर बुधवार को कांग्रेस के गोड्डा जिला कार्यालय में आयोजित जन सुनवाई कार्यक्रम में बोल रहे थे। जन सुनवाई में महगामा की कांग्रेस विधायक दीपिका पांडे सिंह सहित कई वरिष्ठ नेता उपस्थित थे। आलमगीर आलम ने कहा है कि सरकार गठबंधन के सभी दलों के सहयोग से बेहतर काम कर रही है। सरकार ने कई महत्वपूर्ण काम किए हैं और कई किए जाने बाकी भी हैं। मोबाइल का आईएमईआई व सिम लॉक कराएगी पुलिस। झारखंड में साइबर अपराध रोकने के लिए पुलिस ने बड़ा कदम उठाया है। सीआईडी डीजी अनुराग गुप्ता ने सभी जोन के डीआईजी के साथ साइबर अपराध पर बीते दिनों समीक्षा की थी। इसके बाद उन्होंने आदेश जारी किया है कि जिलों में साइबर अपराध के दर्ज मामलों के बाद जिन मोबाइल फोन व सिम कार्ड के जरिए ठगी की गई उसके आईएमईआई नंबर व सिम को लॉक कराया जाएगा। डीजी सीआईडी के आदेश के बाद अब तक राज्य भर में 500 से अधिक मोबाइल के आईएमईआई व 6000 से अधिक सिम लॉक कराए जा चुके हैं। आईएमईआई के लॉक होने से एक मोबाइल का इस्तेमाल दूसरे बार नहीं किया जा सकेगा।
वित्त रहित इंटर कॉलेजों का प्लस टू स्कूलों में होगा विलय। झारखंड के 317 वित्त रहित इंटर कॉलेजों का प्लस टू स्कूलों में विलय होगा। इंटर कॉलेजों में ग्यारहवीं और बारहवीं में नामांकित सभी छात्र छात्रा नज़दीकी प्लस टू स्कूलों में शिफ्ट होंगे। 2024 के नए शैक्षणिक सत्र से यह व्यवस्था लागू होगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग के इस प्रस्ताव पर अपनी मुहर लगा दी है। मुख्यमंत्री की सहमति के बाद शिक्षा विभाग ने इसकी तैयारी भी शुरू कर दी है। सभी जिलों को तीन दिन में हर वित्त रहित इंटर कॉलेजों की विस्तृत रिपोर्ट देने का निर्देश दिया है। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद ने जिलों से इंटर कॉलेज से ग्यारहवीं और बारहवीं में संकायवार छात्र छात्राओं की रिपोर्ट तलब की है। राज्य की मजबूती के लिए बना रहे व्यवस्था, Cm Hemant. कृषि का क्षेत्र हो या पशुपालन का, खिलाड़ी हो या श्रमिक, रोजगार करना चाहते हो या स्वरोजगार, आप जिस भी क्षेत्र में आगे बढ़ना चाहते हैं सरकार आपकी पूरी मदद करेगी। ये बातें मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बुधवार को Ramakrishna Mission Vivekananda Education and Research Institute Morabadi के वार्षिक दीक्षांत समारोह में कही है। सीएम ने कहा, राज्य में पहले से चली आ रही व्यवस्थाएं चलती रहेगी, लेकिन समानांतर में एक ऐसी उत्कृष्ट व्यवस्था तैयार करेंगे जो आगे चलकर खुद पूर्व की व्यवस्थाएं की जगह ले लेगी। यह व्यवस्था राज्य की नींव को मजबूत देने का काम करेगी। सैंपल पेपर के लिए विद्यार्थी गुमराह न हो, सीबीएसई। सीबीएसई ने दसवीं बारहवीं अपने विद्यार्थियों को सैंपल पेपर को लेकर निजी प्रकाशक के चक्कर में नहीं पड़ने की सलाह दी है। बोर्ड ने कहा है कि आगामी बोर्ड परीक्षा के लिए अपने सैंपल पेपर के लिए किसी निजी प्रकाशक से साझेदारी नहीं की गई है। बोर्ड ने विद्यार्थियों से ऐसे भ्रामक दावों से गुमराह नहीं होने की सलाह दी है। बोर्ड को जानकारी मिली थी कि एक निजी प्रकाशक द्वारा बोर्ड से साझेदारी का सैंपल पेपर जारी करने का दावा किया गया है। वहीं बोर्ड ने कहा है कि सैंपल पेपर बोर्ड की वेबसाइट पर निःशुल्क है। बोर्ड ने सीबीएसई स्कूलों को बच्चों को जागरूक करने की सलाह दी है। ईद मिलाद उन नबी को लेकर अलर्ट पर पुलिस। राजधानी Ranchi सहित पूरे झारखंड में ईद मिलाद उन नबी के जुलूस को लेकर सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। राज्य के सभी संवेदनशील जिलों में अतिरिक्त पुलिस बल तैनात किए गए हैं। राजधानी Ranchi सहित विभिन्न जिलों में ईद मिलाद उन नबी की पूर्व संध्या पर पुलिस ने फ्लैग मार्च भी किया। सभी जिलों में पुलिस लाइन में बुधवार को उपद्रवी तत्वों से निपटने के लिए रिहर्सल भी किया गया। बता दें, Ranchi रेंज के डीआईजी अनूप बिरथरे ने बताया है कि सभी संवेदनशील जगहों पर रैपिड एक्शन फोर्स को तैनात किया गया है। इसके अलावा झारखंड पुलिस के रैप जैप के साथ साथ आईआरबी के जवान भी राजधानी सहित दूसरे जिलों में तैनात किए गए हैं।
स्वास्थ्य मंत्री ने दिखाई मानवता, घायलों को भिजवाया अस्पताल। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने मानवता का परिचय दिया और सड़क दुर्घटना में घायलों को इलाज के लिए अस्पताल भिजवाया है। दरअसल Ranchi जिले के बेड़ो थाना के समीप Ranchi गुमला मुख्य मार्ग से बुधवार को मंत्री बन्ना गुप्ता का काफिला गुजर रहा था। इसी दौरान मंत्री की नजर सड़क किनारे घायलों पर पड़ी। मंत्री ने तुरंत काफिला रोक दिया और खुद गाड़ी से उतरकर एम्बुलेंस को फोन कर पहुंचाने का निर्देश दिया है। साथ ही मंत्री बन्ना गुप्ता ने मौके से Ranchi एसपी को फोन कर थाना को घटना स्थल पहुंचाने का निर्देश दिया। वहीं सिविल सर्जन Ranchi को फोन कर घायलों का बेहतर इलाज कराने का निर्देश दिया है। बताते चले कि मंत्री बन्ना गुप्ता बेड़ो के रास्ते लोहरदगा जा रहे थे। आज से 16 अक्टूबर तक रद्द रहेगी छियासठ ट्रेनें। दक्षिण पूर्व रेलवे के चक्रधरपुर रेल मंडल और दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के बिलासपुर रेल मंडल में आज से यानी 28 सितंबर से लेकर 16 अक्टूबर तक छियासठ एक्सप्रेस और पैसेंजर स्पेशल ट्रेनों का परिचालन रद्द कर दिया गया है। रेलवे विभिन्न तिथियों पर विकासात्मक कार्यों के कारण ट्रेनों को कैंसिल की है, जबकि पाँच ट्रेनों को रेलवे ने परिवर्तित मार्ग से चलाने का निर्णय लिया है और चार ट्रेनों को एक से चार घंटे तक लेट से चलाने की योजना बनाई है। पूजा उत्सव में ट्रेन सुविधा की बाट जो रहे चक्रधरपुर रेल मंडल के यात्रियों को रेलवे ने तगड़ा झटका दिया है। जेएसएससी संयुक्त स्नातक प्रतियोगिता परीक्षा 16 और 17 दिसंबर को। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने संयुक्त स्नातक प्रतियोगिता परीक्षा के लिए तिथि जारी कर दी है। इस बार परीक्षा दो दिन ली जाएगी। परीक्षा की पहली तिथि 16 दिसंबर और दूसरी तिथि 17 दिसंबर है। परीक्षा का एडमिट कार्ड अभी जारी नहीं किया गया। एडमिट कार्ड झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के आधिकारिक वेबसाइट पर जारी किया जाएगा। संथाली भाषा के शिक्षकों की होगी बहाली। चंपई सोरेन। राज्य की आठवीं अनुसूची में शामिल संथाली भाषा के शिक्षकों की जल्द ही बहाली होगी। इसके लिए सभी शिक्षकों को विशेष ट्रेनिंग दी जाएगी। इस आशय का विचार कल्याण विभाग के मंत्री चंपई सोरेन ने बुधवार को डॉक्टर रामदयाल मुंडा शोध संस्थान द्वारा आयोजित निःशुल्क पुस्तक वितरण के दौरान व्यक्त किया है। उन्होंने तीन पुस्तकों का विमोचन किया, जिसमें गिदरा गातेक पुथी, ओलमाला और ओल सेचेंद शामिल हैं। उन्होंने कहा है कि संथाली भाषा के प्राइमरी शिक्षकों को डायट के माध्यम से विशेष ट्रेनिंग दी जाएगी। झारखंड के बालिका आवासीय विद्यालयों में चौबीस हजार सीटें खाली। राज्य के बालिका आवासीय विद्यालयों में चौबीस हजार से अधिक सीटें खाली हैं। राज्य में बालिकाओं के लिए 260 बालिका आवासीय विद्यालय संचालित हैं। इनमें 203 कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय व संतावन झारखंड बालिका आवासीय शामिल हैं। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय का संचालन केंद्र व राज्य सरकार द्वारा संयुक्त रूप से किया जाता है, जबकि झारखंड बालिका आवासीय विद्यालय का संचालन राज्य सरकार द्वारा किया जाता है।
बता दें, स्कूल में कुल एक लाख छब्बीस हज़ार पाँच सौ पच्चीस छात्राओं के पढ़ने की व्यवस्था है। इनमें से वर्तमान में एक लाख दो हज़ार दो सौ सोलह छात्राएं नामांकित हैं। विद्यालयों में चौबीस हज़ार तीन सौ नौ सीट रिक्त हैं। धन्यवाद।